हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक यूनिक सी रेसिपी जो हम रोटियों से बनाएँगे। रोटी हम कोई बासी रोटियों से नहीं बनाएँगे, जब हम सुबह रोटियाँ बनाते हैं तो हम एक्स्ट्रा बना लेते हैं तीन चार रोटियाँ तो उनसे हम दिन में ये रेसिपी तैयार करेंगे। जैसे हमको भूख लग जाती है दिन में, बड़े दिन है तो उसमें हम ये रेसिपी तैयार करेंगे। बहुत ही झटपट हमारी ये रेसिपी बन जाती है। तो ये बनाने के लिए तीन रोटियाँ लिए हैं मैंने, इनको मैं कट कर लूँगी कैंची से। ये मैंने तीनों रोटियों को कट कर लिया है और मैं कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दूँगी। ये कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल गरम हो चुका है, उसमें मैं ये सारी रोटियों के जो टुकड़े करे हैं वो डाल दूँगी। ये रेसिपी बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी और तीन से चार मिनट में ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। कोई झंझट नहीं है, कोई टाइम नहीं लगता है, बहुत ही यम्मी यम्मी सी रेसिपी बनती है। ये रोटियाँ हमको बहुत ज़्यादा लाल नहीं करनी है, ज़्यादा ब्राउन करने से कड़वाहट हो जाती है इसमें, तो इसलिए थोड़ा हल्का सा ब्राउन किया है। अब मैं इनको निकाल लूँगी। ये मैं इनको निकाल लिया है। अब एक प्लेट लूँगी, उसमें फॉइल पेपर लगा लेंगे हम। ये एक प्लेट में फॉइल पेपर लगा लिया है। अब जो हमने रोटियों को पकाया है वो डाल दूँगी। बहुत ही क्रिस्पी हमारी ये रोटियाँ हुई हैं, देखो बहुत ही अच्छी। अब मैं इसके ऊपर टमाटो केचप डालूँगी। आपके पास अगर पिज़्ज़ा सॉस है तो वो भी डाल सकते हो। वैसे आप इस रेसिपी को रो, पिज़्ज़ा रोटी भी बोल सकते हो। ये मैंने थो मिला दूँगी थोड़ा सा इनको, ताकि अच्छे से सारी रोटियों में मिल जाए। ये मैंने थोड़े से कटे हुए प्याज लिए हैं और थोड़ा सा कटा हुआ टमाटर लिया है, दोनों को डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा केचप और डालेंगे ताकि अच्छा सा यम्मी यम्मी हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाए। ये थोड़ा नमक डाला है मैंने स्वाद अनुसार और थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है। ये मैंने चीज़ डाली है इसके ऊपर। अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना चीज़ के भी ये डाल बना सकते हैं। इस पर पनीर डाल देना, और अगर चीज़ है तो उससे और ज़्यादा यम्मी लगेगा। अब मैं इसको ढक दूंगी कढ़ाई में ताकि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये मेल्ट हो गई थी चीज़, अब मैंने इसको निकाल लिया है।
अब इसके अंदर मैंने ये भुजिया ली है, जो नमकीन होती है भुजिया, वो डाल देंगे। अगर आपके पास है तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा पनीर लिया है, ये मैं पनीर डाल दूँगी। बहुत ही यम्मी हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हुई है। आप मेरी पूरी वीडियो देखें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.